मेरा गाँव मेरा देश, देखते रहिए Aap Ka Sandesh. ताजा खबरों के साथ हवा सिंह चहल। हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हवा सिंह चहल, संपादक Aap Ka Sandesh. दोस्तों, हरियाणा का राजनीतिक इतिहास, ये मैं हरियाणा की राजनीति के बारे में आपको अवगत करवा रहा हूँ और अभी तक आपने 32 भाग सुने हैं। आज मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ भाग नंबर 33। और बात यहाँ तक पहुँच चुकी है कि ओम प्रकाश चौटाला की सरकार थी और वो चीफ मिनिस्टर थे हरियाणा के अंदर, और इधर से चुनाव की घोषणा हो चुकी थी लोकसभा की। तो दोस्तों, उस लोकसभा चुनाव से पहले जो जो नज़ारे आपको आए वो सामने मैं वो बताऊंगा। भाग नंबर 33, चुनाव के दौरान इनेलो भाजपा का गठबंधन टूटने पर भाजपा भी, हविपा भी और कांग्रेस भी, सारी पार्टी खुश हो रही थी। और बीएसपी वाले भी निवे कहे थे, भाई ये वोटा बंटवारा होगा और अपना संगठन ने ठीक रखो, ये बापा ही फाइट में आके दिखावांगे। वो भी दलित वोटों को इकट्ठा करने में जुट गए। अच्छा, इधर से मेन चीज जो थी वो थे किसान लॉबी और कर्मचारी लॉबी, क्योंकि किसानों का और कर्मचारियों का आंदोलन चौटाला सरकार के खिलाफ चल रहा था। इसलिए चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा को सिर्फ इनके ऊपर उम्मीद थी कि कांग्रेस का वोट बैंक के साथ अगर कर्मचारी और किसान साथ देंगे तो उनकी 10 की 10 सीट वो जीत सकते हैं। और इधर चौटाला साहब भी कहते थे कि हम 10 की 10 लोकसभा की सीट जीतेंगे। भाजपा ने कहा कि हमारा फील गुड है, ऊपर केंद्र में सरकार भाजपा की थी, इसलिए वो भी फील गुड के नारे पर 10 की 10 सीटें जीतने का दावा करते रहे। और हविपा भी चौधरी बंसीलाल के कराए गए विकास कार्यों का हवाला देकर पूरी तरह वो भी मैदान में डटी थी। और बीएसपी वाले दलित वोटों के सहारे उनने कहा, भाई एससी बीसी वोट मिल जाओ और अपना सीट निकाल जावांगे। तो इस तरह ये चार और पांच कोणीय मुकाबलों की कहीं न कहीं शुरुआत अच्छी नजर आई, लेकिन ज्यों-ज्यों चुनाव नजदीक आते गए वो छटनी शुरू होती गई वोटरों की, और उसमें जो कुछ हुआ वो मैं आपको अब बताऊंगा। केंद्रीय नेताओं की जहां तक बात है, उन्होंने भाजपा की यहाँ हरियाणा यूनिट की बात मानी और उनने कहा वह ठीक है, अलग लड़ना है तो लड़ो। चौटाला साहब को यह विश्वास था कि हाईकमांड में उनकी पैठ थी कि भाई मैं हाईकमांड में और केंद्रीय नेताओं को कहूंगा तो ये अपने आप टिक जाएंगे, लेकिन ऐसा हुआ नहीं।
तो सारे के अपने अपने दावे थे। अच्छा चौधरी बंसीलाल को ये था, भाई कम से कम ज़्यादा नहीं तो सुरेंद्र सिंह की एक सीट तो हम भिवानी से ज़रूर जीतेंगे। और इधर चौटाला साहब दस की दस पर दावे कर रहे थे। लेकिन ज्यो ज्यो चुनाव आगे बढ़ता गया, सारा सिस्टम में गड़बड़ाता चला गया। चौटाला के साहब के साथ जो माल खानी आदमी थे वो भाजन लग गए। अच्छा उन्होंने भी देख लिया वह आगे ही भावा है खराब। जो भी ए, कोई भरम पाल रहे थे अब वो ये सारी सीट जीतेंगे उनने साफ़ बता दिया कि वो जुगाड़ी को नहीं रह रहा। तो इस तरह उन्होंने कहा भविष्य में कोई भी चुनाव में उसे मात नहीं दे सकता। चौटाला साहब इसलिए मान रहे थे भाई दो तो विधानसभा के चुनाव न जीते यमुनानगर का और फतेहाबाद का। और दो बहादुरगढ़ डबवाली की नगर पालिकाओं के चुनाव थे वहाँ भी इन्हें लोगों का कब्जा हो गया था। तो चौटाला साहब ये सोच रहे थे भाई गाँव में तो हमारा जुगाड़ सही इस शहर की नगर पालिकाओं में भी हम जीत गए तो हमने कोई नहीं रह सकता। तो दस की दस सीटों पर वो सोच रहे थे बस जीतांगे। लेकिन हुआ कुछ और। भाजपा का फील गुड भी फेल हो गया। हाँ एक हल्का में उनकी, उनका दाव लग सोनीपत में। और सोनीपत में भी दाव कैसे लग धर्मपाल मलिक भजनलाल कोटे से टिकट लिया है और हुड्डा साहब के जितने भी खास आदमी थे वो सारे रोहतक सीट पर सक्रिय हो गए। तो वो सीट कमज़ोर पड़ गई और वहाँ किशन सिंह सांगवान भारी पड़ गए। लेकिन इनेलो ने भी वहाँ भारी कैंडिडेट उतार दी, श्रीमती कृष्णा मलिक, जो महेंद्र सिंह मलिक डीजीपी थे उस टाइम, उनकी धर्मपत्नी थी और उनका ससुराल भी और उनका ए, ए, वो अपना पियर भी और भाई नानका भी सारे सोनीपत हल्का में पड़े थे और अच्छा जुगाड़ था हल्का में। वो भी फिर ज्यो ज्यो चुनाव नज़दीक आता गया वो भी फिर कमज़ोर होती चली गई और किशन सिंह सांगवान एकमात्र भाजपा के प्रत्याशी थे जो दस में से अकेले जीत पाए, बाकी नौ सीटों पर कांग्रेस जीती। तो वो हारे क्यों? चौटाला साहब का जो भ्रम था वो मैं इसलिए बता रहा हूँ कि जो विपक्षी पार्टी थी, छटनीग्रस्त कर्मचारी थे, सारा ने मतलब चौटाला साहब को टारगेट बना लिया हरियाणा का। और वह सरकारी कर्मचारी बेरोजगार पूरी फौज इकट्ठी होगी, व्यापारी दुकानदार और सारी किसान यूनियन चौटाला साहब के खिलाफ आ खड़ी हुई। कर्मचारी थे, छटनी होगी कि मैं तो कि मैं वो कटोरे ठा हांडन लग गए, जो नौकरी तो हटा रखे थे। पैंतीस हज़ार जो उन्होंने वैकेंसी खत्म कर दी थी, वो भी सारे एक हमारा नंबर और हमारा नंबर और वो भी खिलाफ हो गए। तो फिर इकट्ठे होकर जब सारे ने हल्ला बोलिया तो चौटाला साहब आई बाई भूल गए।
अकेले दस सीटों का भ्रम पालने वाले चौटाला साहब को बहुत बड़ी चुनौती नजर आने लगी और धीरे धीरे वो मंद पड़ता गया और यहाँ तक हालात हुए कि भिवानी जैसी सीट पर जहाँ अजय सिंह चौटाला उस टाइम सांसद थे और सरकार उनकी थी, वो तीसरे नंबर पर चले गए। तो ये जो होया उसमें देखो आप कितना सिस्टम था, कांग्रेस, हविपा, भाजपा, बसपा छोटे मोटे और पार्टी सारी लड़न लाग रही। तो वह क्या चौटाला साहब की सरकार में उनके मंत्री और जो उनके साथ विधायक थे वह इनेलो को जितने भी इंडिपेंडेंट विधायक थे वो और सारे जितने भी महकमे के उनने चेयरमैन बना रखे थे उनने, और जितने अवसरवादी चापलूस लोग थे सारे साथ छोड़ने लग गए। और नीचे नीचे जो आदमी ने कहा कर देने भाई ये बाबू बेटे ही सरकार है, वो खुल के सामने आने लग गए। और इस तरह से चौटाला साहब को इतना उन्होंने उसमें कमजोर कर दिया कि वो सब की सब दस की दस सीट लोकसभा की हार गए। और उनने के करया, जितने भी रिश्वतखोर थे और जो माल खानिए थे वो न्यू कहीं गए भाई हमारी तो चलती है कोई नहीं, और पैसे लेके चौटाला साहब से काम कढवाई गए। मैं आज भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो आज भी कारा में घूमे उस टाइम चौटाला साहब का जुगाड़ बना उड़ा उनका, तो वह लोग फिर उनका साथ छोड़ गए और वो सरकार के बिना रह नहीं पाओ थे, वो कहीं कहीं एडजस्ट हो गए, बहुत से हुड्डा साहब के साथ चले गए। तो इस तरह वो सारे थे। तो बाद में उन जितने चेयरमैन थे उनको तो चोरमैन कहने लग गए, और भाई जो भी चटोरे वर्ग थे जो उनको कहने लग गए भाई मलाई खानी है यू जो यू चटोरा वर्ग है ना चौटाला साहब का, ये तो चाट बिना रह नहीं सकते, इनने तो जड़ा चाट में लगा उड़े चटोरे जाएंगे। तो वाह बनी, वो सारे बाज बुझ गए भाई, और चौटाला साहब इनका चक्कर में फंसते चले गए। और जब जिन पर सब की निगाह थी प्रदेश में वो थे चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा। हुड्डा साहब काफी मजबूत दिखाई दे रहे थे, उनकी काट ढूंढने के लिए विपक्ष ने एकजुट होकर और से उस टाइम की दीपेंद्र हुड्डा की मिसेज गीता ग्रेवाल को एक निशाना बनाने की कोशिश करी और उनको राजनीति में लाकर उनका मुकदमा चल रहा था, दहेज का डाल रखा था, सारे मुकदमे बनवा दिए। और जो हुड्डा की पुत्र वधु थी गीता ग्रेवाल, उसको वहां चुनाव में उतार दिया और उसका जुगाड़ भी उनने बना दिया, वह चुनाव लड़ने का पूरा जुगाड़ कर दिया इसका, ताकि हुड्डा ना रह दे। लेकिन हुआ नहीं, ऐसा नहीं हुआ। और फिर उसने कहा भाई कोई पार्टी टिकट दे दे इसको, बाकी पार्टियां तो टिकट जाली थी। फिर बीएसपी का एक कैंडिडेट था, वो गोली कांड में कहीं घायल हो गया था और उस कारण से गीता ग्रेवाल को बीएसपी की टिकट मायावती ने थमा दी। तो वो सारी पार्टी मिलकर उनको लड़ाई थी। तो गीता ग्रेवाल का शुरू शुरू में जुगाड़ रहा सही, उसने भी कहा वह मैं पीड़ित कर दी, मैं फलान कर दी और सारा मेरा सती तो धर्म बचाओ। हुड्डा साहब तो करोड़ों रुपया के वो मांगे, हमें कितने लियावा, लाखों रुपए का दहेज मांग रहे हैं, ये मांगे वो मांगे हैं, लेकिन ये बात गला को नहीं उतरी लोगों गए। तो वो सारा सिस्टम ऐसा बना कि उन्होंने फिर वहां अपना जुगाड़ चुनाव का बना लिया। लेकिन धीरे धीरे वो मंदा पड़ता गया और हुड्डा की लहर बनी और सभी दस की दस सीट पर कांग्रेस फाइट में आ गई और उनमें से नौ सीट जीतने में कामयाब रही। एक सीट सोनीपत वाली किशन सिंह सांगवान जो बीजेपी के निशान पर लड़ रहे थे, केवल मात्र वो ही जीत पाए। और इस तरह से जितना भी कुछ हो गया उस चुनाव में कृष्णा मलिक को लड़ने से जितनी पार्टी थी सारी वो फिर चुनाव आयोग के पास चली गई कि महेंद्र सिंह मलिक डीजीपी है और भाई ये चुनाव को प्रभावित करेगा। उनको भी फिर चुनाव आयोग ने लंबी छुट्टी पर भेज दिया ताकि वो कोई दखल अंदाजी इसमें ना कर सके। तो मैं अगले अंक में यानी कि भाग नंबर चौंतीस में आपको बताऊंगा दस की दस लोकसभा किसने कितने वोटों से किस पार्टी से जीती, वो सारी चीजें मैं आपको अंक नंबर चौबीस में बताऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद। अगर आपने Aap Ka Sandesh चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लो और भाई इसको अच्छा लगे तो लाइक कर लियो और भाई सब शेयर जरूर कर लिया करो ताकि इसमें ज्यादा व्यूज अपने आए और ये चैनल कामयाब हो। तो इन्हीं बातों के साथ आपका पुनः धन्यवाद, नमस्कार।